गाडरबरा चीचली जनपत छेत्री के अंतरगत क्राम रिच्छाई की एक महिला हलकी बाई उम्र 35 वर्स ने एक तारीकी रात्री में अपने घर में फासी लगाकर आत्महत्या कर ली इस घटना के बाद परीजनों ने पुलिस पर बड़े सवाल खड़े कर दिये मृतक के पती जैनारायन चौधी ने पुलिस पर आरूप लगाते हुए कहा कि 28 सितंबर को इसकी पतनी के साथ बलातकार की घटना हुई जब रिपोर्ट करने गौटी टोरिया पुलिस चौकी पहुची तो वहाँ पर रिपोर्ट नहीं लिखी गई और वहाँ से डाटकर भग दिया गया दूसरे दिन 29 सारीक चीच्वी थाने सिकायत करने पहुचे तो पुलिस ने दिन भर पीड़त के परिजनों को ही थाने में बिठा लिया और देर साम को नजराना लेने के बाद छोड़ दिया गया उक्ता अरूप प्रतक महीला के पती द्वारा लगाए गया उसक की पत्नी ने बताया था बातुरंत गौटी टोड़िया पुलिस में रिपोर्ट करने गए थे अगर समय पर पुलिस कारेवाही कर लेती तो मेरी पत्नी की जान बस सकती थी काड़बर अस्पताल में सब परिक्षन के समय एस्टी ओपी सीतारा म्यादों ने म्रतक के परिजनों की बास सुनी और उनके द्वारा चिन लोगों की नामज़ सिकायत की गई इस पर कारेवाही करने का पूरा आश्वासन दिया गया सब परिक्षन के दोरान परिजन चीक चीक कर बलातकारियों एवं दोशी पुलिस कर्मियों पर सकत कारेवाही की मांग कर रहे थे